नमस्कार जी,
नमस्कार सर।
क्या नाम है आपका?
Hemander Yadav,
कहाँ से आए हो सर आप?
ग्राम रायपुरा, जिला खरगोन, मध्य प्रदेश से आया हूँ सर।
हेमेंद्र जी, आपने sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा कब ली?
सर मैंने sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा 20 मार्च 2016 को लिया।
sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
सर sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने से पहले मैं हमारे हिंदू धर्म में जो प्रचलित पारंपरिक पूजाएं या जो तीर्थ व्रत जाते हैं या अन्य कोई देवी देवता के मंदिर में, इस प्रकार से मैं भी साधनाएं करता था। और फिर उसके पश्चात मेरा एक दोस्त था, उसकी फैमिली आसाराम बापू जी से जुड़ी हुई थी, तो वो मेरे को एक बार उनके साथ में ले गए। 2-3 बार गया तो अच्छा लगा, तो मैंने फिर उनसे नाम दीक्षा ली और उनके द्वारा बताई हुई भक्ति करने लगा।
सर, पहले आप देवी देवताओं की भक्ति साधना कर रहे थे, फिर आपने आसाराम बापू को अपना गुरु बनाया और 7 साल तक उनकी भक्ति साधना की, तो फिर आप sant rampal ji maharaj की शरण में कैसे आए?
मैं आसाराम बापू से जुड़ा हुआ था, उनके द्वारा बताई हुई भक्ति कर रहा था और वो अन्य देवी देवताओं की भक्ति भी बताते थे, साथ में ब्रह्म की भक्ति भी बताते थे। और वो जब नाम दीक्षा देते थे तो कुछ मंत्र स्टेज से बोलते थे और वो मंत्र संगत को बोल देते थे कि आपको जो इनमें से मंत्र पसंद आए वो अपना मंत्र, इष्ट मंत्र समझ लीजिए और वही जाप शुरू कर दीजिए, वो आपका इष्ट मंत्र कहलाएगा और उसी की भक्ति करना है। और वो ये भी बताते थे कि अगर मान लो आपने सरस्वती मंत्र लिया है और आपके इष्ट अगर राम जी या शंकर जी है, तो उसमें सरस्वती जी के मंत्र में भी आप उनकी कल्पना करना, उनका ध्यान करना शंकर जी या राम जी का, तो वो आपको शंकर जी या राम जी प्राप्त हो जाएंगे। और अगर आप इसी मंत्र से ब्रह्म साधना करना चाहते हैं तो आप ब्रह्म को भी इसी मंत्र से मिल सकते हो। इस प्रकार की वो साधना बताते थे। ये सारी पूजाएं और साधनाएं जब मैं कर रहा था आसाराम बापू से दीक्षा लेने के बाद में, तो मुझे ये सत्य लग रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं असंतुष्टि थी। जब भी ध्यान लगाता था तो मन नहीं लगता था, मन कहीं और भटकता था, विकारों में ज़्यादातर भटकता था और बिल्कुल भी ध्यान में मन नहीं लगता था। और उनके द्वारा जो मंत्र बताया गया था उसकी साधना करने पर भी न तो कोई लाभ हुआ और नहीं उसमें कोई मन लगा, मेरे को संतुष्टि नहीं हुई। और फिर एक दिन चैनल में चेंज करते जा रहा था तो साधना टीवी लगा। साधना टीवी लगा तो उस पर sant rampal ji maharaj का सत्संग आ रहा था। तो मैंने जब उन्हें देखा तो मुझे लगा था कि ये तो बिल्कुल साधारण से दिखाई दे रहे हैं, साधारण वेशभूषा है, संत जैसे तो लग नहीं रहे हैं, लेकिन फिर भी ये क्या ज्ञान बता रहे हैं, थोड़ा देखते हैं, समझते हैं। sant rampal ji maharaj ने देवी भागवत दिखाई। उसमें आज तक हम जैसे ब्रह्मा विष्णु महेश को अजर अमर मानते थे, तो sant rampal ji maharaj ने देवी भागवत तीसरे स्कंद 123 पृष्ठ पर प्रमाण दिखाए कि ब्रह्मा विष्णु महेश तो अजर अमर नहीं है, इनका जन्म मृत्यु होता है और ये तीनों देवता स्वयं अपने मुख से स्वीकार कर रहे हैं देवी दुर्गा जी की स्तुति करते हुए। और उन्होंने दुर्गा जी से ये भी कहा कि आप ही प्रकृति और सनातनी देवी हो और हमारा जन्म और मृत्यु होता रहता है, हम नित्य नहीं हैं, हम अविनाशी नहीं हैं। तो मुझे बड़ा झटका सा लगा, मुझे लगा कि ये कैसे हो सकता है, अभी तक तो हम इनको अजर अमर मानते थे और ये sant rampal ji maharaj बता रहे हैं कि ये तो इनका तो जन्म मृत्यु होता है और ये नासवान है। और ये मन में शंका भी आ रही थी और दूसरा वो प्रमाण दिखा रहे थे, तो प्रमाण को मैं झुटला नहीं सकता था, क्योंकि मैं आसाराम बापू जी से जब जुड़ा हुआ था तो वो भी वेदों और शास्त्रों की बात करते थे, तो कहीं ना कहीं लगता था कि वेदों शास्त्रों में, गीता जी में जो भी भगवान की महिमा या जो भी बताया गया है ईश्वर के बारे में वो सत्य है। लेकिन फिर भी मन कहीं ना कहीं शंका में था, थोड़ा डाउट लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये sant rampal ji maharaj स्वयं अपनी देवी भागवत बना के ले आए हो, अपना शास्त्र खुद लिख के ले आए हो और वास्तव में जो शास्त्र है वो अलग हो, उनमें ऐसा नहीं लिखा हो। तो मुझे थोड़ा डाउट था। फिर थोड़ी देर बाद उन्होंने फिर गीता जी दिखाई, गीता जी में भी फिर उन्होंने प्रमाण दिखाए। गीता जी अध्याय 18 श्लोक 62 में बताया कि एक श्लोक है कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज। व्रज का अर्थ जाना होता है, उन्होंने ऐसा बताया। और sant rampal ji ने बाकी संतों द्वारा की हुई गीता जी के अनुवाद को भी दिखाया। सब बाकी संतों ने व्रज का अर्थ आना किया हुआ था और sant rampal ji maharaj ने बताया कि ये तो इसका अर्थ जाना होता है। तो मैंने तुरंत फिर मोबाइल में देखा, मोबाइल में फिर व्रज का अर्थ खोजा कि इसका मतलब क्या होता है। तो व्रज का मतलब जाना, गति करना, गमन करना, इस प्रकार से निकला। तो फिर मुझे विश्वास हो गया कि ये बिल्कुल सही बता रहे। तो फिर मैं और देखता गया, मुझे और इंटरेस्ट आया, तो मैं और देखते रहा सत्संग। फिर मुझे लग रहा था कि ये सबका दिखा रहे हैं, लेकिन अभी आसाराम बापू का नाम नहीं दिखा है कि आसाराम बापू द्वारा अनुवादित की हुई गीता भी अगर दिखा दे, उसमें भी व्रज का अर्थ अगर आना कर दे, आना दिखा दे, तो मुझे लगेगा कि हाँ ये हो सकता है कि बिल्कुल ये सही बता रहे और आसाराम बापू ने भी शायद गलत बताया हो। तो इतने में sant rampal ji maharaj ने आसाराम बापू की अनुवादित गीता भी दिखाई और उसमें भी व्रज का अर्थ आना ही किया हुआ था। तो मुझे यकीन हो गया कि इन्होंने भी गलत अनुवाद किया है। तो फिर इंटरेस्ट बना, फिर दूसरे दिन देखा, तीसरे दिन देखा, तो ऐसे मैंने एक वीक तक देखा सत्संग और sant rampal ji maharaj का सत्संग मुझे समझ में आ गया। उसके बाद में मैंने निर्णय ले लिया कि अब मैं नाम दीक्षा लूँगा और इंदौर नामदान सेंटर पर जाकर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ली।
सर, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको भी कोई लाभ प्राप्त हुए?
हाँ सर, मुझे sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद बहुत सारे लाभ हुए, जिनका वर्णन मैं यहाँ पे करना चाहूँगा।
सबसे पहले मैंने sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा ली और मैं अपने घर गया। कुछ ही दिनों में मेरे घर से मम्मी के कुछ ज्वेलरी थी, 40-50 हज़ार की ज्वेलरी थी, वो चोरी हो गई। चोरी हो गई या पता नहीं घूम गई, तो वो मिली नहीं। तो मम्मी रोने लगी, तो मैंने कहा कि मम्मी आप रोइए मत, sant rampal ji maharaj दया करेंगे और उनकी दया से सब कुछ ठीक हो जाएगा, आपका सारा सामान मिल जाएगा, आप रोइए मत। इतना कहकर जहाँ पे sant rampal ji maharaj की फ़ोटो लगी हुई थी घर में, वहाँ पे जाकर मैंने दंडवत प्रणाम किया और sant rampal ji maharaj से प्रार्थना करी कि हे sant rampal ji maharaj, अगर आप सच्चे संत हैं और आप सही भक्ति बता रहे हैं और सच्चे संत हैं, तो मम्मी के जो भी सामान गुम हुआ है, आप मैं जिस अलमारी में रखा हुआ था उस अलमारी में वापस ढूंढने के लिए जा रहा हूँ, आप वहीं पे ला के रख दीजिएगा और मैं जा रहा हूँ, मुझे मिल जाना चाहिए। इतना कहकर मैं उस अलमारी में फिर वापस देखने के लिए गया तो वहाँ कोई सामान नहीं था, सिर्फ वही डिब्बा था जिसमें मम्मी की ज्वेलरी रखी हुई थी और वो मिल गई। इतना देखकर फिर मेरी आंखों में आंसू आ गए, सबको घर में बताया, सबकी आंखों में आंसू आ गए और फिर उन्हें लगा कि ये सही संत है और इनके द्वारा बताई गई भक्ति भी सत्य है। और जो टीवी पे sant rampal ji maharaj का सत्संग ख़त्म होने के बाद में भक्तों के अनुभव आते हैं जो उनसे नाम दीक्षा लेकर भक्ति करते हैं, तो हम सोचते थे कि हो सकता है झूठ हो या फिर ये बनावटी हो, लेकिन जब मेरे साथ वो चमत्कार हुआ तब मुझे पता चल गया कि ये sant rampal ji maharaj द्वारा बताई गई भक्ति सही है और इनके द्वारा बताए गए मंत्र भी सही है। मुझे भी विश्वास हुआ, पापा मम्मी सबको विश्वास हो गया। तो उसके बाद में फिर मेरे मम्मी पापा ने भी sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ले ली। वो सर, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद जब मैं भक्ति कर रहा था तो कुछ दिनों बाद मेरा नाम खंड हो गया था, तो मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरे लीवर में इन्फेक्शन हो गया था और हेपेटाइटिस ई हो गया था और पीलिया भी हो गया था। डॉक्टर ने बताया था कि हेपेटाइटिस ई बहुत कम होता है और ये बहुत ही ख़तरनाक होता है, घातक होता है। और डॉक्टर ने बोला कि अब पता नहीं क्या होगा, इलाज तो उन्होंने शुरू कर दिया था। तो डॉक्टरों से मैं ठीक नहीं हो रहा था। तो उसके बाद में फिर मैंने पुनः sant rampal ji maharaj के नामदान सेंटर पे गया और वहाँ पे नाम शुद्ध करवाया। नाम शुद्ध करवाने के बाद में मैंने संकल्प लिया कि sant rampal ji maharaj अगर मैं ठीक हो गया तो आपके दर्शन के लिए मैं आऊँगा। तो मैं घर गया और डॉक्टर ने मेरे को परहेज़ बताया था कि आप तला मत खाना और सिर्फ जूस पीना और हरी सब्जियां ही खाना और बाकी कुछ मत खाना। तो मैं कुछ नहीं खा रहा था और मेरी तबीयत गड़बड़ी थी उस समय, मैं ठीक नहीं हुआ था पूरी तरीके से। लेकिन मैंने फैसला किया कि मैं sant rampal ji maharaj के दर्शन के लिए जाऊंगा, फिर कुछ भी हो। तो मैं तबीयत ख़राब थी और मैं उनके दर्शन के लिए चला गया। तो फिर डॉक्टर ने जिस चीज़ का परहेज़ बताया था कि आप तला मत खाना और बाहर की कोई चीज़ मत खाना, लेकिन वहाँ पे जाने के लिए मैं सफ़र 4-5 रोज़ का था और मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं ले जा सकता था जो खाने लायक ना हो। तो मैं पराठे बनवाए मम्मी से और चटनी बनवाई और वही चीज़ लेके गया जो डॉक्टर ने मना किया था। और मुझे मेरे से खाना बिल्कुल नहीं खवाया जा रहा था, लेकिन उसी दिन जिस दिन मैं घर से निकला जितना भी खाना बना हुआ था वो 2 से 3 लोगों का बना हुआ था और 2 दिन का था, उसको मैं एक ही दिन में खा गया। और खाना खाने के बाद शाम तक मैं बिल्कुल ठीक हो गया, रास्ते में ही उनके दर्शन के लिए गया था। ये इस प्रकार की जो लाइलाज बीमारी जो बता रहे थे, बहुत कठिन बीमारी थी, लेकिन ये बिना ऑपरेशन के और बिना कोई बड़े इलाज के बिल्कुल आसानी से फ्री में ठीक हो गया sant rampal ji maharaj की दया से। और मम्मी की भी तबीयत हमेशा ख़राब रहती थी, उनको कमर दर्द उनका हमेशा होता रहता था और वो घर का कोई काम नहीं कर पाती थी। जब झाड़ू लगाती थी तब भी वो बैठ के लगाती थी, उनसे खड़ा नहीं होया जाता था और घर में काम करने वाला भी कोई नहीं था, तो बड़ी समस्या आती थी। मम्मी को डॉक्टर को भी दिखाया, डॉक्टर ने भी कई बार इलाज किया, लेकिन कमर दर्द उनका वैसे के वैसे रहा, कभी ठीक नहीं हुआ, कई बार इलाज कराने के बाद भी कई बार। फिर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद मम्मी का कमर दर्द ऐसे गायब हो गया जैसे पता ही नहीं चला कि कब रोग दूर हो गया और वो बिल्कुल स्वस्थ हो गए। फिर उसके बाद कभी उन्हें कमर दर्द नहीं हुआ और नहीं उनका कभी कोई बुखार आया। और एक बार मम्मी पानी गर्म करके जा रही थी नहाने के लिए और बाल्टी उन्होंने रखी तो उनका पैर फिसल गया और पैर फिसलने से उनका मुंह पूरा बाल्टी में चला गया और पानी बहुत ज़्यादा गर्म था तो उनका पूरा मुंह जल गया था। मुंह जल गया, लेकिन जैसे ही मुंह जला तो वो मम्मी उठ के sant rampal ji maharaj के फ़ोटो के सामने गई, उन्होंने दंडवत प्रणाम किया और दंडवत प्रणाम करके जैसे खड़े हुए तो उन्हें कोई दर्द नहीं हुआ। सारा चेहरा जल गया था लेकिन थोड़ा सा भी उन्हें दर्द नहीं हुआ, उन्हें ऐसा लगा नहीं कि मेरा चेहरा जल गया है। उसके बाद में हमने कोई डॉक्टरी इलाज नहीं करवाया और मम्मी 3 दिन में ही ठीक हो गई। जबकि जलने वाले के दाग अगर ठीक भी हो जाते हैं तो कभी मिटते नहीं, लेकिन मम्मी को कोई दाग भी नहीं रहा और वो 3 ही दिन में बिल्कुल ठीक हो गई। तो इस प्रकार से मम्मी को भी बहुत लाभ हुए। और सर, sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के पहले घर में पापा नशा भी करते थे, तंबाकू भी खाते थे, बीड़ी भी पीते थे और शराब भी पीकर आ जाते थे घर पे। हमने उन्हें कई बार बोला, मम्मी ने भी बोला, मैंने भी बोला, भाई ने भी बोला कि आप नशा छोड़ दो, लेकिन उनका नशा नहीं छूट पाता था। कई बार बोलने के बाद भी उन्होंने कई बार प्रयास भी किया, छोड़ते थे लेकिन कुछ दिनों बाद वापस शुरू कर देते थे, नशा नहीं छोड़ पाते थे। लेकिन sant rampal ji maharaj का सत्संग जब वो सुन रहे थे तो नाम दीक्षा नहीं लिया उसके पहले ही उनका ज्ञान समझने के बाद उनका नशा ऑटोमेटिक छूट गया। उन्हें कभी याद भी नहीं आया कि मैं कभी तंबाकू बीड़ी पीता था, बिल्कुल हमेशा के लिए छूट गया और अब याद भी नहीं आता उन्हें। तो इस प्रकार से उनका नशा भी छूट गया। एक बार रोड क्रॉस करके जा रहा था, एटीएम में पैसे निकालने गया था और हाईवे पे था। एक तरफ एटीएम से पैसे निकाले, दूसरी तरफ जा रहा था, तो रॉन्ग साइड से दो ऑटो आए, बहुत ही तेज़ स्पीड में कंपटीशन कर रहे थे और वो बिल्कुल मेरे ऊपर आ गए, मेरे ऊपर ही चढ़ा दिया। लेकिन मुझे ज़रा सी खरोच भी नहीं आई और मेरे ऊपर से वो कैसे निकल गए मुझे पता नहीं चला। ऑटो वालों भी मुड़ के देख रहा था कि ये तो बिल्कुल चपेट में आ गया था ऑटो की, लेकिन इसे कुछ नहीं हुआ, ये कैसे हो गया। वो भी पीछे मुड़ के देखता जा रहा था और मैं भी थोड़ी देर के लिए बहुत चकित हो गया था और घबरा गया था कि ये कैसे हुआ, मेरे ऊपर ऑटो आ गए थे लेकिन मुझे कुछ भी नहीं हुआ। फिर मैंने सोचा कि ये तो sant rampal ji maharaj की दया है, वो चमत्कार करते ही है। कई भक्तों के साथ हुए, मेरे साथ भी बहुत सारे सारे चमत्कार हुए, घर पे भी हुए, तो ये भी उनका एक बड़ा चमत्कार है कि उन्होंने मुझे एक्सीडेंट से बचा लिया। उसके बाद सर मेरे को 2 बार बाइक एक्सीडेंट से भी उन्होंने बचाया। एक बार मैं स्वयं रॉन्ग साइड पे था और एक सामने वाला राइट साइड से जा रहा था और गलती से मेरी गाड़ी उसकी गाड़ी की तरफ चली गई और उसने मुझे मेरी बाइक से उसकी बाइक टकरा गई और मैं गिर गया। तो बहुत ही भयानक एक्सीडेंट हुआ था, लेकिन वहाँ पे मेरे को कोई चोट नहीं आई, सिर्फ मेरे नाखून में थोड़ा सा दर्द हुआ, बाकी उसके बाद कुछ नहीं हुआ और बिल्कुल मैं ठीक रहा, मुझे कोई चोट नहीं आई। और सर अभी की मैं बात बताता हूँ, अभी 31 जनवरी 2019 को मैं रात को खरगोन से अपने घर के लिए जा रहा था, तो रास्ते में एक बाइक के साथ मेरी टक्कर हो गई, आमने सामने की स्ट्रेट टक्कर हुई, बहुत ज़ोर से टक्कर हुई। और टक्कर होने के कुछ क्षणों पहले मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद मैं अब नहीं बच पाऊँगा या फिर बहुत बड़ी दुर्घटना होगी। लेकिन उस जब टक्कर हुई उस समय में कानों में हेडफोन लगा के sant rampal ji maharaj द्वारा बताई गई भक्ति कर रहा था, आरती सुन रहा था। और जैसे ही टक्कर हुई तो बाइक गिरी, सामने वाले की भी बाइक गिरी, उस पर 2 लोग सवार थे, उन्हें भी कुछ नहीं लगा। और मुझे तो ऐसे लगा जैसे sant rampal ji maharaj ने उठा के साइड में खड़ा कर दिया हो। बाइक गिर गई, मैं साइड में खड़ा हो गया और मुझे बिल्कुल ज़रा सी खरोच भी नहीं आई और उनको भी नहीं खरोच आई। और हो सकता था कि वहाँ बहुत बड़ी हानि होने वाली हो, लेकिन sant rampal ji maharaj बताते अपने सत्संगों में कि परमात्मा अपने भगत की जो बड़ी हानि होने वाली होती है तो उसको छोटे में टाल देते हैं। जैसे कबीर परमेश्वर की एक वाणी है कि सतगुरु शरण में आने से आई टले बलाए, जो मस्तक में सूली हो वो कांटे में टल जाए। तो वहाँ पे हो सकता है कि मस्तक में सूली यानी मौत भी लिखी हो सकती थी, लेकिन वहाँ पे उन्होंने कांटा भी नहीं लगने दिया sant rampal ji maharaj ने और मुझे बचा लिया। बिल्कुल ठीक ठाक रहा मैं, कुछ भी नहीं मुझे हानि हुई। और मेरी मोटर बाइक पे बहुत सारा सामान भी था, वो भी बिल्कुल सुरक्षित रहा, कुछ भी टूटा फूटा नहीं।
sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपकी लीवर का इन्फेक्शन, पीलिया और हेपेटाइटिस ई sant rampal ji maharaj की कृपा से ठीक हो गया। इसके अलावा आपकी माताजी को भी sant rampal ji maharaj ने ठीक किया। sant rampal ji maharaj की कृपा से आपके पिताजी नशा मुक्त हुए और कई बार आपको दुर्घटनाग्रस्त होने से भी बचाया। तो जो श्रद्धालु आज आपको देख रहे हैं वो भी किसी न किसी बीमारी या अन्य किसी परेशानी से ग्रस्त हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर, मैं उन सभी लोगों को यह संदेश देना चाहूँगा कि आप जो भी वर्तमान में पूजा या भक्ति कर रहे हैं वो शास्त्र विरुद्ध है, जिससे किसी को कोई लाभ नहीं हो रहा है। और sant rampal ji maharaj सभी शास्त्रों से, सभी सदग्रंथों से प्रमाणित भक्ति बता रहे हैं, जिससे भगत को सर्व लाभ होते हैं। और ये मैंने आजमा कर देख लिया है, मैंने भी उनके द्वारा बताई हुई भक्ति की और मुझे पूर्ण लाभ हुए, मेरे पूरे परिवार को लाभ हुए। तो आप भी sant rampal ji maharaj की शरण में आइए। sant rampal ji maharaj पूर्ण गुरु है जो वेदों और शास्त्रों से प्रमाणित भक्ति बता रहे हैं, जिसको करने से सर्व लाभ प्राप्त होते हैं।
सर, sant rampal ji maharaj 2014 से ही जेल में हैं, लेकिन आए दिन उनकी लोकप्रियता लोगों में बढ़ती जा रही है। आए दिन उनके श्रद्धालु दिन ब दिन जुड़ते जा रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है?
सर, sant rampal ji maharaj एक पूर्ण संत है। जैसे एक मोबाइल टावर होता है, वो एक स्थान पर होता है, लेकिन उसका जहाँ तक भी नेटवर्क जाता है और उसके संपर्क में उस एरिया में जितने भी मोबाइल होते हैं सबको वहाँ पे रेंज मिलती है, नेटवर्क मिलता है और सर्व लाभ मिलते हैं। इसी प्रकार sant rampal ji maharaj एक स्थान पर होते हुए भी चाहे उनका शिष्य किसी भी कोने में हो, उसको सर्व लाभ प्राप्त हो जाते हैं। और sant rampal ji maharaj द्वारा बताई गई भक्ति से सभी को सभी प्रकार के लाभ हो रहे। किसी को आर्थिक समस्या थी तो उसकी कंडीशन अच्छी हो गई, किसी को कोई बीमारी से ग्रस्त था, लाइलाज रोगों से ग्रस्त था, डॉक्टरों ने भी जहां मना कर दिया था कि अब इनका कोई इलाज नहीं है, लेकिन ऐसे ऐसे लोग उनकी शरण में जाने के बाद बिल्कुल स्वस्थ हो गए और बिना पैसे से उन्हें कोई खर्च भी नहीं करना पड़ा। तो इससे सिद्ध होता है कि वो पूर्ण संत है। इस बात से भी साबित होता है कि आज वो जेल में है, लेकिन उनके अनुयायी, उनके जो शिष्य हैं, उनको सर्व लाभ प्राप्त हो रहे हैं। जैसे अन्य संतों के शिष्य जो होते हैं उनकी शरण में होते हुए भी उनके आशीर्वाद से भी या उनके द्वारा भक्ति हुई बताई गई भक्ति से भी कोई लाभ नहीं मिलते, लेकिन sant rampal ji maharaj ने जो भक्ति बताई है वो कहीं भी है, लेकिन उनके शिष्यों को सर्व लाभ प्राप्त होते हैं। और यही कारण है कि अन्य संतों के द्वारा जो बताई गई साधना है उससे किसी को लाभ प्राप्त नहीं हुए, जिस कारण से उनके अनुयायी उनके द्वारा बताई हुई भक्ति को छोड़ छोड़कर sant rampal ji maharaj की शरण में आ रहे हैं। जैसे मैं भी आसाराम बापू द्वारा बताई हुई भक्ति कर रहा था और उसे छोड़कर sant rampal ji maharaj की शरण में आया और तभी मुझे सर्वलाभ प्राप्त हो रहे हैं। देश की सभी जनता से प्रार्थना है कि sant rampal ji maharaj के सत्संग टीवी पर शाम 7:30 से 8:30 बजे तक रोजाना सुने और उनके ज्ञान को समझे। वो शास्त्रों से प्रमाणित ज्ञान बता रहे हैं, जिससे आपको स्वतः ही पता चल जाएगा कि ये पूर्ण संत है।
सर, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
सर, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के लिए जगह जगह पर उनके नामदान सेंटर है, हर ज़िले में नामदान सेंटर है, तो वहाँ पर जाकर आप sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साहेब।